हेलो फ्रेंट्स, तो आज की कहानी उस वक्त की है, जब इंसान अर्थ को छोड़ कर जा चुके है, और सी एनिमल्स की सर्वाइवल पर भी सवाल खड़ा हो गया है, तो क्या वो खुद को इस मुसीबत से बचा पाएंगे, तो चलिए देखते हैं इस अमेजिंग स्टोरी में, तो मूवी की शुरू में हम देखते हैं कि अर्थ पर एक भयानक एकोलोजिकल चेंज हुआ है, जिससे सारे कॉंटिनेंट्स पानी में डूप गए है, और इनका जिम्मेदार है इंसान, जो इस प्लैनेट को छोड़ कर किसी और प्लैनेट पर जाबसा है, सी एनिमल्स की जा और यहां से निकल कर बाहर की दुनिया को देखना चाहता है, क्रैकन उन्हें बहुत समझाता है, कि बाहर की दुनिया बहुत ही खतरनाक है, जहां उनके जैसे अनिमल्स सर्वाइब नहीं कर सकते, और इसलिए वो कभी किसी को बाहर नहीं जाने देता, यहीं हम डीप के दोस वो कुछ जादा ही डरने लगे हैं लेकिन क्रैकन तो बस इतना चाहता है कि डीप आगे चल कर एक अच्छा लीडर बन सके जो उसके बाद इस को लोने का ध्यान रख पाए वो डीप के इक अठा की हुए इंसानों के समान को भी बाहर फैंक देता है और कहता है कि यहां हम सब एक टीम की तरह रहते हैं और तुमें भी काम में उनका हाथ बटाना चाहिए फिर एक ब्लॉफ फिश उसे केव की फिल्टर साफ करने को कहती है और डीप अपने साथ अपने दोस्तों को भी ले जाता है वहां वो नजर बचा कर केव से बाहर आ जाते हैं और डीप देखता है कि वहां इंसानों का काफी सामान बिखरा हुआ है इसी तरह मस्ती करते वे उसकी नजर एक मिसाइल पर पड़ती है और वो अंजाने में उसे एक्टिवेट कर देता है। पहले तो वो उसे बहुत इंजोई करते हैं लेकिन देखते हैं कि इसकी स्विट तो कंट्रोल से बाहर हो रही है और उनके कूते ही मिसाइल सी फ्लोर पर जाकर ब्लास्ट हो जाती है। की बहुत कोशिश करता है लेकिन वेट जादा होने के कारण वो लोग उसे नहीं हटा पाते और जल्दी ही हार मान जाते हैं बीब अपने दादा जी से सोरी बोलता है कि ये सब मेरी ही गलती है और मुझे आपकी वोर्नी को इग्नोर नहीं करना चाहिए था तब क्रैकन उसे ब कि लास्ट टाइम उसे इंसानों के बस्ती में देखा गया था डीब ये काम करने के लिए तयार हो जाता है और कहता है कि वो मदद लाए बिना वापस नहीं आएगा क्रैकन आगे बढ़ने के लिए उन्हें कुछ लेंडमार्क्स देता है और वो तीनों अपनी जर्नी पर न निकलना चाहिए लेकिन डीब उनकी एक नहीं सुनता और जबर्दस्ति उन्हें उसके अंदर ले आता है वहां कुछ टनल से होते हुए वो बहार निकलते हैं और देखते हैं कि सामने एक बहुत बड़ा शिप खड़ा हुआ है ठीक वैसे ही जैसा कि क्रैकन ने बताया था क पूरियस होकर वो उसे अंदर से चेक करने जाते हैं और यहां उनका सामना नॉर्मा नाम की एक विंपायर स्क्वीट से होता है जो खुद को एक बहुत बड़ा सिंगर मानती है एलिस उसे इंसानों की बस्ती तक जाने का रास्ता पूछती है और नॉर्मा बताती है कि मैंन इननी जल्दी तुम कहीं नहीं जा सकते क्योंकि अब लुऌने तो तुम्हें मेरी एक पर्फॉरमेंस देखनी है वरना मैं तुम्हें भी अपनी तरह एक वेंपायर बना दूंगी उन तीनों के पास भी और कोई चारा नहीं होता और नॉर्म्आ अपनी पर्फॉरमेंस कर निकलता है और फिर उन्हें एक ब्रीच क्रोस करना होगा डीप और उसके दोस्ते जानकर वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं और नोर्मा को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है वो उन्हें पकड़ने उनके पीछे जाती है लेकिन वो उसे चक्मा देखकर वहाँ से कर लेती है और कहती है कि मैं काफी टाइम से अपने खाने का वेट कर रही थी डीप उसे वोन करता है कि मेरे दोस्त मुझे बचाने आते ही होंगे और ये सुनकर मोरा एकदम से उदास हो जाती है पता चलता है कि यहां उसका कोई दोस्त नहीं है और इसलिए वो अपना सारा वक्त यूहीं अकेले ही बिताती है एलिस और ईवो डीप को यहां से निकलने को बोलते हैं और उनके मना करने के बावजूत डीप मोरा को अपने प्लैन के बारे में सब बता देता है मोरा अपने बिहेविर के लिए उनसे माफी मांगती है और कहती है कि मैं इस ट्रिप में तुमारी मदद कर सकती हूँ एलिस और ईवो डीप को बहुत समझाते हैं लेकिन वो उनकी एक नहीं सुनता और कहता है कि मैं अपने डिसीजन को नहीं बदलने वाला यहीं एक सीन में हम उनकी केव को देखते हैं जो तूट कर नीचे लावा में गिर रही है और क्रैकन को लगता है कि शैद डीप टाइम पर वापस नहीं आ पाएगा उदर डीप और उसकी दोस्त एक जगा अराम करने लगते हैं लेकिन पता चलता है कि मोरा गलती से उन तीनों को निगल गई है बड़ी मुश्किलों से वो उने वापस बाहर निकालती है और डीप अपने दोस्तों से कहता है कि ये शैद उसने गलती से किया था और हमें मोरा को एक और मोका देना चाहिए ये कहकर वो अपनी जर्नी पर आगे निकल जाते हैं और जल्दी उने वो ब्रीज नजर आता है जिसके बारे में नौर्मा ने बताया था वहाँ उने ब्रोडवे का साइन भी दिखाई देता है और वो समझ जाते हैं कि हम एकदम सही रास्ते पर हैं फिर वो लोग उस ब्रीज को क्रोस करने की सोचते हैं लेकिन देखते हैं कि कुछ क्रैप्स ने उने गेर लिया है जिनका लीडर रिको नाम का एक येती क्रैब है टीपुने अपने मिशन के बारे में बताता है लेकिन रिको कहता है कि मेरे इलाके से कोई जिन्दा वापस नहीं जा सकता और अगर तुम बचना चाते हो तो तुमें हमें डांस के लिए चैलेंज करना होगा ये सुनकर एलेस आगे आती है जिसे सिंगिंग और डांसिंग का बहुत शोक है और उसके और रिको के बीचे एक मुकाबला शुरू हो जाता है रिको उसके मूवस देखकर बहुत इंप्रेस होता है और ऐसा लगता है जैसे वो उसे पसंद करने लगा है वो एलेस से यहीं अपने पास रुखने को कहता है लेकिन एलेस उसे समझाती है कि वो इस तरह अपने दोस्तों का साथ नहीं छोड़ सकती और उससे वादा करती है कि मैं तुमसे मिलने वापस ज़रूर आऊंगी वहाँ से निकल कर वो न्यूयोक सीटी में आते हैं जो पूरी के पूरी पानी में समाई होई है और उन्हें लगता है कि नेतन मेहिनी में से किसी एक बड़ी बिल्डिंग में रहता होगा वो ऐसी एक बिल्डिंग को चेक करने जाते है जहां उनका सामना बड़े-बड़े इंसानी पुतलों से होता है और हमीशा की तरह डीप यहाँ भी उन सब के लिए मुसीबत खड़ी कर देता है किसी तरह बचते वे वो उस बिल्डिंग से बाहर आते है और आगे उन्हें एक सब्वे स्टेशन नजर आता है यहां उन्हें बंद पड़ी एक मेट्रो कार दिखाई देती है और डीप कहता है कि वो इसकी फोटो पहले देख चुका है और यह उन्हें तेजी से सिटी में कहीं भी ले जा सकती है वो चारो उस मेट्रो में सवार हो जाते है और डीप के लीवर खीचते ही वो चलने लगती है जल्द ही उसकी स्पीट बहुत फास्ट हो जाती है और उसकी क्रेश होने से पहले ही वो चारो तैरकर वहां से बाहर निकलाते हैं लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये एक radiation zone है और उसे infected zombies फिश उन पर attack कर देती हैं वो चारो भागते वो एक container में आते हैं जिसके सामने एक net लगा हुआ है और deep पड़ी चाला किसे उन zombies को उस net में कैद कर लेता है उसके दोस्त उसे यहां से वापस चलने को कहते हैं क्योंकि कि वो कदम कदम पर उनकी जान खत्रे में डाल रहा है लेकिन deep कहता है कि मैं मदद लिये बीना वापस नहीं जाओंगा और ये कहकर वो वहां रखे कुछ drums को हटा देता है इससे पानी का pressure उन्हें city से बाहर ले आता है और वो वहां एक underwater sea storm में फस जाते हैं पता चलता है कि ये उन्हें city से बहुत दूर ले आया है और ये देखकर उन्हें deep पर बहुत गुसा आता है कि उसे इस तरह अपनी मनमानी नहीं करनी चाहिए वो उस पर लापरवा होने का इल्जाम लगाते हैं कि वो आने वाले खत्रों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचता और ना ही अप के साथ मिलकर फैसले लेने चाहिए तब ही वो उपर एक हैज को खुलते वे देखते हैं जिसमें से तीन एनिमल्स निकलकर उनी के ओर आ रहे हैं एक पैंग बेन आगे आकर उनका वैलकम करता है और बताता है कि तुम इस वक आर्थिरी नाम के एक स्पेसचिप के पास हो जि हम यहां नेतन नाम के एक वेल को डूनने आए हैं यह सुनकर राल्फ एकसाइटीड हो जाता है लेकिन डार्थ से उसे कुछ नहीं बोलने देता और कहता है कि वैसे तो हम ऐसे किसी वेल को नहीं जानते लेकिन इस स्पेसचिप में एक सोनार सिस्टम लगा हुआ है जिससे तुम अपने दोस्त को ढून सकते हो वो उन्हें अपने साथ अंदर आने को कहता है और ऐसा लगता है जैसे उसके इरादे बिल्कुल ठीक नहीं है आगे वो राफ से उन्हें शिप का टूर देने को कहता है और वो चारों उसके पीछे कंट्रोल रूम में आ जाते हैं वहां पीचे ही हमारा आर्क टू शिप है जो जमीन पर रहने वाले अनिमल्स को ट्रांसपोर्ट कर रहा है और तीसरा और आकरी शिप है अर्क थ्री जिसे हमने सी अनिमल्स के लिए बनाया है इन अनिमल्स को शिप पर लाने की जिम्दारी तीन क्रीशर्स को दी गई है जिनका "'ig इनिमल्स को फ्रीज करके लाने वाले हैं ताकि वो इस लंबी जर्नी को पूरा कर सकें। उधर लुई जी डार्सी से कहता है कि हमारा शिप तो वैसे ही ओवरलोड हो रहा है तो फिर इनिमल्स को यहां लाने की क्या ज़रूरत है। इस पर डार्सी उसे बताता है कि यह चारों भी हमारे तरह काफ़ इंटेलिजेंट लगते हैं और ऐसे ही आनिमल्स की मदद से हम नए प्लैनेट पर इंसानों की बराबरी कर सकते हैं। इधर डीप और उसके दोस्त देखते हैं कि शीप के लॉंच होने में बस एक ही घंटा बचा है और डीप उन्हें अपने मिशन के बारे में याद दिलाता है तब डार्सी लूई जी से उन्हें सुना रूम में ले जाने को कहता है और खुद मूरा को भड़काने लगता है कि डीप तुम सब को यहां मरने के लिए लाया है और सिर्फ मैं ही हूँ जो तुम लोगों के जान बचा सकता हूं। मूरा भी उसक की बातों में आ जाती है और डार्सी उसके साथ मिलकर डीप और उसके दोस्तों को एक रूम में कैद कर देता है। मूरा उन्हें समझाती है कि यह सब मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए किया है और नए प्लैनेट पर तुम मुझे थैंक्स बोलने वाले हो। रूम में अब बस आदा घंटा बचा है वो नेतन से अपनी ताकत यूज करने को खहते हैं ताकि वो उन्हें यहां से बाहर निकाल सके लेकिन डार्सी को उनके प्लैन का पता चल जाता है। मूरा भी नेतन को यहां देखकर बहुत हैरान होती है और समझ चाती है कि डार्सी ने उन ल डीप भी यह सुनकर उदास हो जाता है क्योंकि उससे लगता है कि यह सब शैद उसी की गलती है और वो अपने दादा जी की उमीदों पर खराम नहीं उतर पाया। एलिस उसे खुद पर भरोसा रखने को कहती है और बताती है कि चाहे तुम कितने ही सेलफिश क्यों नहों ल पैनल को खोलती है और यह वो उसके इलेक्टिस सर्केट्स को जैम कर देता है क्योंकि एंगलर फिर्श होने के कारण इलेक्टिसिटी का उस पर कोई असर नहीं होता। इससे वो मशीन बंद हो जाती है लेकिन नेथन बताता है कि अभी भी अमारे पास बाहर निकलने का कोई की रास्ता नहीं है तब वो एक CCTV के दुरू मोरा से बात करते हैं जो शिप के कंट्रोल रूम में बैटी है और डीप उससे अपने बिहेविर के लिए माफी मांगता है मोरा उनके निकलने के लिए एक वेंट खोलती है और डीप नेथन से प्रॉमिस करता है कि जल्दी ही वो उसे पहा निकाल लेंगे वहां से वो सारे कंट्रोल रूम में आते हैं जहां उनकी और डार्सी के टीम के भी लड़ाई शुरू हो जाती है डार्सी अपने गन से डीप को फ्रीज करने की कोशिश करता है लेकिन वो बीच में आकर उसे बचा लेता है और खुद फ्रीज हो जाता है फिर डीप मोरा की मदद से डार्सी को भी फ्रीज कर देता है और यही हाल वो राल्फ का भी करते हैं लुई जी गुसे में उन पर अटैक करने आता है लेकिन वो एक सेफटी पोर्ट की मदद से उसे दूर भेज देते हैं तब ही अचानक वो शिप लॉंच हो जाता हैं पानी का टेंपरेचर सब ही एनिमल्स को डीफरीज कर देता है और वो देखते हैं कि नेथन और रीवो भी एकदम सही सलामत हैं यह देकर वो सब बहुत खुश होते हैं और नेथन कहता है कि अब हमें जाकर क्रैकन की मदद करनी चाहिए उधर केव की हालत बहुत खराब है और क्रैकन को लगता है कि अब उनके बचने के कोई चांस नहीं है तब यह उसे डीप की आवास सुनाई देती है जिसके साथ नेथन भी है और यह सुनकर क्रैकन खुश हो जाता है फिर नेथन उस चटान को हटाने की कोशिश करता है लेकिन वो अपनी जगा से मूव नही हो पाती और वो बताता है कि जरूर इसके नीचे कुछ अटका हुआ है तब डीप और उसके दोस्त उस रुकावट को हटाने जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ बीच में एक चोटा सा पत्थर अटका हुआ है उसे हटा कर बाकी तीनों तो वहाँ से निकल जाते हैं लेकिन तब ही एक होल से डीप बहाँ निकल आता है और ये देखकर वो सब रिलेक्स फिल करते हैं क्रैकन को डीप पर बहुत प्राउट फिल होता है और डीप उसे बताता है कि बिना अपनी टीम की मदद के वो ये नहीं कर पाता फिर क्रैकन रिटायर होकर नेथन के साथ गूमने निकल जाता है और मोरा सबको बताती है कि हमें समुद में अपनी प्रजातियों को फिर से बढ़ाना होगा डीप को लगता है कि उसके पास तो ऐसा कोई पार्टनर नहीं है और तब मोरा उसे एक फीमेल ओक्टोपस से मिलवाती है और डीप की लव लाइफ भी शुरू हो ज थैंक यू